Good morning all of you. आज एक नया चैप्टर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Insurance Act 1938। जबरदस्त चैप्टर है। हमारे सिलेबस में ना दो चैप्टर्स हैं इंश्योरेंस लॉस के ऊपर, एक है Insurance Act 1938 और इसके बाद एक और आएगा इरडा एक्ट 1999। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड देता हूं फिर अपने बात करेंगे, ठीक है। जैसे बैंकिंग सेक्टर होता है, स्टॉक मार्केट होता है, ठीक है, वैसे ही there is something called insurance market, ठीक है। बैंकिंग सेक्टर में you have got lot of banks, जिसमें इंडियन बैंक्स भी है, फॉरेन बैंक्स भी हैं, सभी हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी है और पब्लिक सेक्टर बैंक्स भी है। बैंक्स को और बैंकिंग सेक्टर को रेगुलेट करने वाली बॉडी जो है वो कौन है? RBI, Reserve Bank of India. Exactly stock market की बात करो तो स्टॉक मार्केट में बहुत सारे प्लेयर्स हैं, तो स्टॉक मार्केट के लिए भी एक रेगुलेटरी बॉडी चाहिए, वो कौन है सर? सर वो सेबी है, सेबी। वैसे ही इंश्योरेंस इंडस्ट्री या इंश्योरेंस मार्केट में भी you have got government insurance companies जैसे एल आई सी, जी आई सी, पर इसके अलावा बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज भी आ चुके हैं। ये जो इंश्योरेंस कंपनीज है, इंश्योरेंस मार्केट है, इसको भी कोई रेगुलेट करने वाला बॉडी चाहिए था कि नहीं चाहिए था? तो 1999 में भारत सरकार ने स्थापना की इरडा की, IRDA, Insurance Regulatory Development Authority. You don't have to write the full form, सब लिखा हुआ है, एक चैप्टर है भाई, अगला चैप्टर इरडा ही है, ठीक है। तो इरडा की स्थापना हुई 1999 में इरडा एक्ट 1999 द्वारा, Insurance Regulatory Development Authority, and from the year 2000 वो फंक्शनल हुआ। फ्रॉम द ईयर 2000 से लेके अब तक भारत का जो इंश्योरेंस मार्केट है ट्रिमेंडस ग्रो कर गया, ट्रिमेंडस। पहले हमारे यहाँ सिर्फ एल आई सी, जी आई सी था, अब बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस प्लेयर्स आ गए। In fact foreign insurance companies के लिए भी इंडिया में रास्ता खोल दिया गया, फॉरेन इंश्योरेंस कंपनीज, क्योंकि हमारे देश का जो इंश्योरेंस मार्केट है ना वो उतना जबरदस्त नहीं है, जबकि विदेशों में इंश्योरेंस इंडस्ट्री बहुत बड़ी होती है, बहुत फ्लरिश करती है। तो डेफिनेट बात है कि फॉरेन इंश्योरेंस कंपनीज का जो वर्किंग स्टाइल है, ऑपरेशन है, मैनेजमेंट बहुत बढ़िया है, उनके पास फंड भी बहुत ज़्यादा है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, फॉरेन इंश्योरेंस कंपनीज के लिए भी रास्ता खोल दिया कि आप लोग भी भारत में आइए ताकि इंडिया का इंश्योरेंस मार्केट और ग्रो कर सके, ठीक है। इंश्योरेंस सेगमेंट ग्रो करेगा। डेवलपिंग इकोनॉमी जो धीरे धीरे ऊपर की तरफ भाग रहा है स्पीड से ना, उसकी जरूरत है और वहां उसकी एक निशानी है कि वहां का जो इंश्योरेंस मार्केट है वो पक्का डेवलप हो गई। तो अपना भी इंश्योरेंस मार्केट इंडिया काफी अब डेवलप हो चुका है और डेवलप हो रहा है। अरुण जेटली ने क्या किया था, अरुण जेटली अब नहीं रहे, काफी पुरानी बात है ये। He was the MCA minister at that point of time, ठीक है, 2014-15 के रेंज की बात है। तो 2015 में इंश्योरेंस लॉस के अंदर भयंकर अमेंडमेंट आए थे, भयंकर अमेंडमेंट। तो अरुण जेटली जी ने क्या किया, फॉरेन इंश्योरेंस के लिए रास्ता और ज्यादा खोल दिया। जैसे पहले फॉरेन इंश्योरेंस कंपनीज या फॉर एफडीआई जो foreign direct investment in the insurance business, वो सिर्फ 26% तक अलाउड था, 26%। उन्होंने उसको बढ़ा के कर दिया 49%। तो फॉरेनर्स लोग जो है ना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो लोग इंश्योरेंस मार्केट में कितना पैसा लगा सकते हैं? 49% तक किसी भी इंश्योरेंस कंपनी में होल्ड कर सकते हैं। तो एफडीआई को इंक्रीज कर दिया, इससे और ज्यादा फॉरेन इंश्योरेंस कंपनीज इंडिया में आने लग गई हैं, तो इंश्योरेंस मार्केट काफी ग्रो कर गया। Now we have got two chapters in the syllabus in insurance laws, ठीक है, एक Insurance Act 1938 और एक इरडा एक्ट 1999। इन दोनों चैप्टर को मिलाकर पढ़ने में दो क्लासेस लगेगा। ये बड़ा चैप्टर है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इरडा एक्ट छोटा चैप्टर है, वो हार्डली 1 आवर का भी चैप्टर नहीं है। तो ये चैप्टर बेसिकली आज चलेगा, फिर अगले क्लास में भी ये थोड़ा कंटिन्यू करेगा और फिर इरडा एक्ट होगा, ठीक है। Now let me give you a brief idea of insurance. How does insurance work? Insurance is basically based on the presumption कि जितने भी पॉलिसी होल्डर्स हैं उनको एक साथ लॉस नहीं होगा, किसी को होगा, मैक्सिमम को नहीं होगा, और सब जो है पॉलिसी होल्डर को थोड़ा-थोड़ा प्रीमियम दे रहे हैं, किसको? इंश्योरेंस कंपनी को। तो इंश्योरेंस कंपनी के पास वो सारा प्रीमियम का पैसा जमा होता है, उसी से वो जब किसी पॉलिसी होल्डर को लॉस होता है तो उसको क्लेम का अमाउंट निकाल के देते हैं और फिर जो बच जाता है वो प्रॉफिट हो गया। That is the way it works. अगर आप सोचो एक इंश्योरेंस कंपनी है, उसने बहुत सारे पॉलिसी बेचे हैं, तो lot of policy holders are there. अगर सबको एक साथ लॉस लग गया, आपको लगता है ये इंश्योरेंस कंपनी जिंदा रह पाएगा, सर्वाइव कर पाएगा? सर ये खत्म हो जाएगा, ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा। It is based on the assumption that अगर सबको ही थोड़ा-थोड़ा प्रीमियम दे तो सबको रिस्क कवरेज मिलेगा और सबके यहाँ लॉस नहीं होगा, किसी किसी को लॉस होगा, तो जब लॉस होगा क्लेम का पैसा दिया जाएगा। इंश्योरेंस कंपनी को हम लोग कहते हैं इंश्योरर, और जो पॉलिसी होल्डर है जिसने इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदी है, पॉलिसी होल्डर, उसे हम कहते हैं इंश्योर्ड, ठीक है। लिख लो यहीं पे। जब आप ये चैप्टर पढ़ोगे तो आपके सामने ये सारे नाम आते रहेंगे, इसीलिए बेटर है that you get use to these names. Insurance company को हम लोग इंश्योरर कहते हैं क्योंकि वो इंश्योरेंस दे रहा है, और जो पॉलिसी होल्डर है उसको अपने इंश्योर्ड कहते हैं, ठीक है। पॉलिसी होल्डर क्या देगा? Premium. Policy holder insurance company को क्या देगा? प्रीमियम। और बदले में इंश्योरेंस कंपनी उसको क्या देगी?
Underwrite risk. अब थोड़ा सा एक दो वर्ड, एक ये जो वर्ड है अंडरराइट, इसको मतलब मैं समझाता हूँ। इंश्योरेंस कंपनी का काम क्या है? इंश्योरेंस कंपनी का काम है कि आप लोगों का पॉलिसी होल्डर का जो रिस्क है वो अपने सर पे ले ले। इस प्रोसेस को कहा जाता है अंडरराइट रिस्क। अंडरराइट रिस्क का मतलब है कि पॉलिसी होल्डर्स का जो रिस्क है वो इंश्योरेंस कंपनी ने अपने सर पे ले लिया कि भाई आपको अगर कभी लॉस हुआ तो हम आपको क्लेम का पैसा दे देंगे, अगर लॉस हुआ तो दे देंगे, ठीक है। ये है इंश्योरेंस कंपनी का एक बेसिक डायग्राम, ठीक है। Now there are many types of insurance. Number one, life insurance. Life insurance, life की कीमत नापना पॉसिबल नहीं है। कोई भी इंसान की कीमत हम लोग मतलब लाइफ की वैल्यू नहीं निकाल सकते जस्ट because कि वो इंसान पैसे वाला है तो उसकी लाइफ हजारों करोड़ की है, कोई मिडिल क्लास वाला है तो उसकी लाइफ कुछ लाख की है, ऐसा नहीं होता। लाइफ is invaluable, उसका वैल्यू आप निकाल ही नहीं सकते, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसके परिवार को जो नुकसान होगा उस व्यक्ति के मरने से, वो आप कैसे कैलकुलेट करोगे? तो लाइफ इंश्योरेंस में क्या होता है, जो अमाउंट मिलता है ना किसी के मरने पे, it is not proportional to the value of the life, ठीक है। वो जितने का आप लाइफ इंश्योरेंस कवर लोगे उतने का मिलेगा। आप अगर पाँच करोड़ का लोगे आपको पाँच करोड़ मिलेगा, आप पचास करोड़ का लोगे आपको पचास करोड़ मिलेगा। तो life insurance that's the first one. इसी से मिलता जुलता एक और है पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस। मान लो कोई व्यक्ति किसी हादसे में, एक्सीडेंट में उसके हाथ कट गए या पैर कट गए या वो अंधा हो गया, डिसेबलमेंट, हैंडीकैप हो गया। अब अगेन किसी भी व्यक्ति का कोई बॉडी पार्ट जो फंक्शनल इंपॉर्टेंट बॉडी पार्ट है वो अगर डिस्ट्रॉयड हो जाए तो उसकी आप कीमत नहीं कैलकुलेट कर सकते। आपको कोई भी व्यक्ति अगर मान लो कोई भी आ जाए और तुमको बोले कि हम तुमको पाँच करोड़ रुपए देंगे, अपने हाथ दोगे क्या? कोई सवाल ही नहीं उठता। पाँच करोड़ क्या पाँच सौ करोड़ में भी हाथ नहीं देगा कोई। ये फैक्ट है। अब इसमें बहस मत करने लग जाए कि सर नहीं दे देंगे, वो बात नहीं। एक प्रैक्टिकली बात करो कि हम लोगों को भगवान से या हमारे माता पिता से जो भी ऑर्गन्स मिले हैं उनकी वैल्यू मतलब नहीं निकाल सकते। आँखों की वैल्यू बोल लो, हाथ पैर बोल लो, कुछ भी। तो पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस में भी it's not about the value of the body part that you have lost. वो आप जितने का वैल्यू का इंश्योरेंस कराओगे उतने का आपको क्लेम मिलेगा। ये जो मैं दोनों कैटेगरी के इंश्योरेंस को एक साथ लिखा और मैंने एक बात बोली कि जो amount of the claim it is not proportional to the value of the life और the body part, इसका एक कारण है, अभी पता चलेगा, वेट। सेकेंड होता है सर General insurance, insurance of assets. General insurance क्या होता है sir? Insurance of assets, assets का इंश्योरेंस, जैसे कार का इंश्योरेंस। आपके पास 10 लाख रुपए की गाड़ी है, आपने उसका कार इंश्योरेंस करा रखा है। And by the way in India car insurance is mandatory, life insurance is not mandatory. आप कराओ मत कराओ आपकी मर्जी है, पर कार इंश्योरेंस मैंडेटरी होता है भारत में, ठीक है। आप गाड़ी चलाओगे आपको गाड़ी के अंदर इंश्योरेंस के पेपर्स रखने पड़ते हैं। कार इंश्योरेंस एकदम मैंडेटरी है, व्हीकल इंश्योरेंस। तो आपकी गाड़ी का आपने इंश्योरेंस करा लिया, आप प्रीमियम वगैरह दे रहे हो। कार इंश्योरेंस में अगर गाड़ी का एक्सीडेंट होता है, डैमेज होता है, तो जितना डैमेज हुआ है उतना आपको पैसा मिलेगा। इसमें कुछ, अ, मतलब अलग-अलग तरह की स्कीम्स भी होते हैं, but generally speaking the amount of claim that you will get is proportional to the loss, ठीक है। यहाँ ऐसा नहीं है कि मेरी 10 लाख की गाड़ी है और उसके ऊपर मैं 2 करोड़ रुपए की इंश्योरेंस पॉलिसी ले लूँ because मुझे उस गाड़ी से प्यार है, तो उस गाड़ी को अगर एक्सीडेंट हो गया, चोरी हो गया तो मुझे 2 करोड़ मिलेंगे, सवाल ही नहीं उठता। जनरल इंश्योरेंस में जो फंडा चलता है वो सिंपल है, जितना आपको लॉस हुआ है उतना ही आपको क्लेम मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं। That does not hold good for the first one. Life and personal accident insurance में क्या होता है, the amount of the claim is not proportional to the value of the life और the value of the body part that you have lost, वो हो भी नहीं सकता। लेकिन एसेट्स के केस में जितने का एसेट को नुकसान हुआ, डैमेज हुआ, लॉस हुआ, उतने का ही आपको इंश्योरेंस मिलेगा। तो एक एग्जाम्पल इसका था कार इंश्योरेंस, दूसरा लिख लो, बहुत सारे हैं। कार्गो इंश्योरेंस, कार्गो इंश्योरेंस अक्सर होता है, जैसे कोरियर से आप कोई कीमती सामान भेज रहे हो, ठीक है, या आप हिंदुस्तान से किसी विदेशी देश में कुछ सामान भेज रहे हो, तो उसका कार्गो इंश्योरेंस होता है कि कल को अगर रास्ते में ट्रांसपोर्ट में नुकसान हो गया तो आपको इंश्योरेंस में पैसा मिल जाएगा। आप एक बहुत महँगा सामान, मैं I give you one example, मान लो तुम अपने किसी रिलेटिव को, I give you a very simple छोटा पर्सनल एग्जांपल जो मैंने किया हुआ है, जो तुम भी कर सकते हो। सपोज मान लो मैं 50,000 रुपीज़ का एक मोबाइल फ़ोन है जो मैं गिफ्ट करना चाहता हूँ अपने किसी रिलेटिव को, एंड उसका बर्थडे आने वाला है, सो I want कि उसके बर्थडे के पहले ही उसको घर में डिलीवरी हो जाए, वो खोले उसको मोबाइल फ़ोन मिल जाए, फिजिकल डिलीवरी, ठीक है। Suppose I want to do that and I want to purchase it here and send it there. एक तरीका ये भी होता है, दूसरा तरीका कि उसके बैंक में पैसा डाल दो, खुद खरीद लेगा, या तीसरा तरीका होता है कि तुमने अगर ऑनलाइन शॉपिंग कर दी और एड्रेस वहीं पे का दे दिया, बहुत सारे तरीके। बट let's say कि मैं लोकल परचेज करूँगा और फिर उसको कोरियर करूँगा। तो जब आप कोरियर के पास जाओगे ना इंश्योरेंस कराने के लिए, तो आ, मतलब, ए, कोरियर कराने के लिए तो आपको बताना पड़ेगा, आप छुपा नहीं सकते कि हम इंश-, ये मोबाइल बेच रहे हैं, because अगर चोरी हो गया ना तो तुम गए काम से। तो तुमको बताना पड़ता है कोरियर वाले को कि देखिए ये महँगा सामान है, 50,000 का मोबाइल फ़ोन है, मैं भेज रहा हूँ। तो वो लोग आपको इंश्योरेंस करा के देंगे, उसका पैसा अलग से आपसे चार्ज करेंगे, ताकि कल को अगर मोबाइल खो गया, डैमेज हो गया कोरियर में, then they will give you insurance money. Okay, so ये सब कार्गो इंश्योरेंस के कैटेगरी में आता है।
अब एक नया चीज सुन लो मेरे से, before writing I will tell you. तुम लोगों ने सुना होगा हेल्थ इंश्योरेंस या मेडिक्लेम। हेल्थ इंश्योरेंस या मेडिक्लेम ये क्या होता है मैं बता देता हूं। इसमें हेल्थ इंश्योरेंस या मेडिक्लेम में it's not accident, it's not life, it's simple कि अगर साल में कभी भी कोई व्यक्ति बीमार पड़ गया, इसमें कुछ कुछ चीज़ें कवर्ड होती हैं, कुछ नहीं कवर्ड होती हैं। बीमार हो गया और उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा तो हॉस्पिटलाइजेशन का पूरा खर्चा, मेडिसिन का खर्चा, डॉक्टर का खर्चा, ऑपरेशन थिएटर का चार्जेस, सब कुछ इंश्योरेंस कंपनी आपको दे देगी। That is health insurance. Health insurance में क्या होता है कि हर साल, इट्स एनुअल, हर साल आप एक प्रीमियम अमाउंट दे दो, ठीक है। और अगर आपको मतलब जैसे मान लो आपने eight thousand rupees, eight thousand rupees आपने प्रीमियम दिया और आपको 2 लाख रुपए तक का कवर मिल गया है, 2 लाख तक का कवर मिला इंश्योरेंस में। अब अगर क्या होता है कि कल को उस साल आपको कुछ भी ऐसा बीमारी हो गया, कोई भी वजह से आप हॉस्पिटलाइज हो गए, तो आपको 2 लाख रुपए तक इंश्योरेंस कंपनी से मिल जाएगा। और अगर आपको कुछ नहीं हुआ, मतलब you are fit and fine, तो वो जो 8,000 आपने प्रीमियम दिया वो खत्म, वो एक्सपेंस खत्म हो गया। अगले साल आपको फिर से वापस से प्रीमियम देके पॉलिसी चालू करना पड़ेगा। That is health insurance या मेडिक्लेम। अब सुनने में तो ऑब्वियसली हमारा मन क्या बोल रहा है कि सर हेल्थ जो है ना वो लाइफ से कनेक्टेड है, ठीक है, क्योंकि एसेट्स की तो हेल्थ होती नहीं, हेल्थ तो इंसानों की बात हो रही है, तो हेल्थ इंश्योरेंस ना ऊपर वाले कैटेगरी में आना चाहिए। But no, as per insurance act 1938 है, इसमें जो अमेंडमेंट आया था 2015 में, हेल्थ इंश्योरेंस को इन्होंने जनरल इंश्योरेंस कैटेगरी में ही रखा है। इनका अपना लॉजिक रहा होगा कि हेल्थ इंश्योरेंस में भी जितना आपका एक्सपेंस है उतना ही आपको पैसा मिलेगा। हेल्थ इंश्योरेंस में क्या है, जैसे सपोज मैं हॉस्पिटलाइज हुआ तो मेरा टोटल एक्सपेंस हुआ 40,000 रुपीज, तो मेरे को 40,000 ही मिलेगा, 2 लाख का कवर लेने से मतलब नहीं है। सपोज मैंने 2 लाख का कवर लिया है, 8,000 रुपया प्रीमियम दिया है, अब मैं हॉस्पिटलाइज अगर होता हूँ, मेरे खर्चे 40,000, तो मुझे मिलेगा 40,000 ही, मुझे 2 लाख नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पर भी the amount of the claim is proportional to the loss, that is why इन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस को जनरल में रखा और लाइफ इंश्योरेंस कैटेगरी में नहीं रखा। प्राइमरीली अब तुम देख सकते हो कि there are sir two types of insurance, एक है लाइफ, लाइफ या पर्सनल एक्सीडेंट, दूसरा है सर जनरल इंश्योरेंस। तो mostly all the different types of insurance fall in this category. और भी एग्जांपल हो सकते हैं, मरीन इंश्योरेंस। मरीन इंश्योरेंस मतलब जो शिप होता है ना, शिप, उसका insurance. There can be fire insurance, आपके गोडाउन में अगर बहुत सामान रखा हुआ है, आग लग गई, सामान नष्ट हो गया तो आपको प-, पैसा मिलेगा। तो ये सब सब जनरल कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। Life insurance, general insurance, life insurance, general insurance. So all the insurance is divided into two categories. Clear?
सो ये था सर फुल एक इंट्रोडक्शन अबाउट इंश्योरेंस, ठीक है। काफ़ी इंट्रोडक्शन हो गया, अब मैं अंदर मूव करने जा रहा हूँ, मैं पढ़ाऊंगा। स्टार्ट अंदर मूव करने के पहले ये जो 15 मिनट्स का मेरा तुम लोग के साथ डिस्कशन हुआ, इसको एक बार रैप अप कर देता हूँ। In our syllabus there are two chapters on insurance laws. एक है Insurance Act 1938 which is a long one, 17 page का है। दूसरा है इरडा एक्ट 1999, 6 पेज का है, छोटा। ये दोनों को मिला के पढ़ाने में, अ, दो क्लास लगेगा। च-, Insurance Act पढ़ने में 1.5 क्लास और इरडा एक्ट में आधा class. It's a very small chapter. Okay, insurance company को इंश्योरर बोलते हैं, पॉलिसी होल्डर को इंश्योर्ड बोलते हैं। पॉलिसी होल्डर प्रीमियम देता है, इंश्योरेंस कंपनी उसका रिस्क अंडरराइट करता है, मतलब उसका रिस्क अपने सर पे ले लिया। टू टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस और उसके एग्जांपल्स ये अपने डिस्कस कर लिए, ठीक है। अगले पेज में ये सेक्शंस दिख रहा है which you have to do. Now structure बता देता हूँ चैप्टर का, पढ़ने के पहले क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। So when you start this chapter you know it beforehand कि ओके ये हमारा कंटेंट है जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। It helps a lot. मैं कोई भी चैप्टर जब पढ़ाता हूँ या खुद भी पढ़ता हूँ तो मैं ब्रेकअप कर लेता हूँ, मेरे को इससे कॉन्फिडेंस आता है कि ओके मुझे इतना टाइम लगेगा इसको पढ़ने में। पहला 5 पेजेस जो है it contains not legal provision, other other ज्ञान। अदर ज्ञान मतलब भा-, इंडिया में इंश्योरेंस की हिस्ट्री कैसे रही है, क्वेश्चन आता है उस पर। 2015 में जो इंश्योरेंस लॉस के अंदर भयंकर अमेंडमेंट्स आए थे उसका सेलिएंट फीचर्स बताओ, क्वेश्चन आता है इस पर, ठीक है। सबसे जबरदस्त principles of insurance, there are several principles of insurance, good faith, warranty, misrepresentation, proximate cause, insurable interest, ऐसे करके कई प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। कई जगह पे आप देखोगे बोलता है 6 प्रिंसिपल्स है, कई जगह बोलता है 7 प्रिंसिपल्स है, हमारे यहाँ पे 9 डाला हुआ है, ठीक है, हमारे सिलेबस में। तो हमको अपना सिलेबस पढ़ना है। In our syllabus they are giving us 9 principles, will go by that, what is the problem. तो पहला 5 पेज तो ये सब ज्ञान है जो मतलब बहुत इंटरेस्टिंग और इजी लगेगा because legal provisions नहीं है। फिर नेक्स्ट 12 पेज जो है that is hard core legal provision, मतलब डेफिनेशंस आएंगे, सेक्शन सेक्शन करके ज्ञान आएगा, okay, all that, let's start. और फिर लास्ट फिर कुछ क्वेश्चन आंसर होंगे, मैक्सिमम क्वेश्चन अंदर डाले हुए हैं इसके। स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट इंट्रोडक्शन।
Introduction स्टार्ट करते हैं। अभी इंट्रोडक्शन दो पेज का है, ठीक है। सबसे पहले पूरा इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट है, इस पे क्वेश्चन आता है, ये देखो नीचे, explain the historical perspectives leading to the enactment of insurance act. मतलब Insurance Act 1938 जो बना उसका पूरा हिस्ट्री बताइए। तो एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, ठीक है। ये रहे इसके ऊपर चार points, number one, two, three, four. Point number one में पूरा इन्होंने इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट बताया है कि इंश्योरेंस का मतलब ये कि बहुत सारे लोगों का जो रिस्क स्प्रेड हो रखा है उसको इंश्योरेंस कंपनी लेती है और बदले में एक प्रीमियम चार्ज करती है। Insurance is a method of spreading over a large number of persons a possible financial loss too seriously to be borne by one individual. एक इंसान उतना लॉस बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, इसीलिए वो लॉस बेसिकली एक इंसान का सब पे स्प्रेड हो गया। सर वो कैसे? जाहिर सी बात है, कोई भी पॉलिसी होल्डर एक छोटा सा प्रीमियम दे रहा है, बाकी सब लोग भी प्रीमियम दे रहे हैं, अगर उस व्यक्ति को नुकसान हुआ तो बड़ा क्लेम मिलेगा, तो बड़ा क्लेम का जो अमाउंट उसको इंश्योरेंस कंपनी दे रही है वो आ कहाँ से रहा है? वो बाकी सारे पॉलिसी होल्डर ने जो छोटा छोटा प्रीमियम दिया उससे आ रहा है, ठीक है, उससे निकल के आ रहा है। ऐसा नहीं कि मतलब एक आदमी प्रीमियम दिया तो उसी के कमाई को जोड़ जोड़ के उस पर उतना बड़ा क्लेम बन जाएगा, वैसा है नहीं। तो बहुत सारे लोगों से प्रीमियम लिया जाता है, तभी तो किसी एक को जब नुकसान हुआ तो क्लेम दिया जा रहा है। तो एक व्यक्ति का लॉस सबके ऊपर स्प्रेड हो रहा है। Obviously based on the assumption कि सारे व्यक्तियों को एक साथ लॉस नहीं हो सकता, ठीक है। The function of insurance is to shift the loss suffered by one individual to a professional and capable risk bearer who is the insurance company. तो पहला पॉइंट में इन्होंने कंसेप्ट ऑफ इंश्योरेंस समझाया। सेकंड पॉइंट है 1912, इन्होंने बताया हिस्ट्री कि 1912 के पहले हिंदुस्तान में इंश्योरेंस के ऊपर कोई कानून नहीं था। It was regulated by Companies Act. मतलब इंश्योरेंस पे कोई कानून नहीं था। जो कंपनीज एक्ट उस समय चलता था ना 1882 वाला, बोला उसी में इंश्योरेंस का ज्ञान था, अदरवाइज कोई और अलग से इंश्योरेंस पे कोई ज्ञान था ही नहीं। इन 1912 दो कानून आए थे, पर वो दो कानून लाइफ इंश्योरेंस पे थे, जनरल इंश्योरेंस पे नहीं थे। In 1912 Indian Life Insurance Corporate Companies Act and Provident Insurance Societies Act, जिसमें लाइफ इंश्योरेंस कंपनी और प्रोविडेंट इंश्योरेंस सोसाइटी का जन्म हुआ। तो ये दो कानून पहली बार हिंदुस्तान में आए थे 1912 में। उसके पहले कोई इंश्योरेंस लॉ नहीं था इंडिया में। और ये भी सर आए थे तो सिर्फ लाइफ इंश्योरेंस के लिए ही आए थे, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। थर्ड, थर्ड में प्रॉपर हिस्ट्री है।
Enactment of Insurance Act 1938। हमसे पूछा गया कि वो क्या सर्कमस्टांसेस था which led to the creation of this act. तो अब वही उस पे आ रहे हैं। 1935 में गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़े लॉयर को, जिनका नाम था सुशील चंद्र सेन, इनको जिम्मेदारी दिया कि आप इंश्योरेंस लॉस के ऊपर पूरा अमेंडमेंट वगैरह लेके आइए, कुछ लेके आइए। तो बहुत मेहनत किया, they came up with a draft bill and finally 1938 में वही बना Insurance Act 1938। सो ये है history. In 1935 the government decided to reform the insurance law. Sushil Chandra Sen, a well-known lawyer, was assigned a special duty to report on the amendments necessary to modernize the insurance law in India. तो उन्होंने बहुत सारे कानून बताए और अल्टीमेटली वही बना Insurance Act 1938। It came into force from 1 July 1939। तो ये जो कानून हम पढ़ रहे हैं ये 1939 1 जुलाई को आ गया था, हिंदुस्तान में लागू हो गया था। फोर्थ, अब फोर्थ में बताया कि 1938 का एक्ट बनने के बाद और क्या-क्या रिफॉर्म्स हुए। 1950 में रिफॉर्म्स किए गए, फिर एक एक करके नए नए लॉज आना चालू हो गए। एलआईसी एक्ट 1956 आया। LIC, life insurance corporation of India की स्थापना 1956 में हुई थी, उसके लिए एक स्पेशल स्टैट्यूट बना था एलआईसी एक्ट 1956। इसके अलावा और भी एक्ट बने थे, मरीन Insurance Act 1963 शिप और कार्गो के लिए। फिर बना था general insurance business act 1972, GIC general insurance corporation की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो ये 1950 के बाद फर्दर क्या-क्या नए कानून आए, क्या रिफॉर्म्स हुए। So that is the history of insurance laws in India. ये हुआ फर्स्ट टॉपिक अपना। सेकेंड टॉपिक एफडीआई। सबसे पहले एफडीआई का मतलब क्या होता है? Foreign direct investment. Foreign direct investment का मतलब है हम लोग विदेशी कंपनियों को अलाउ कर रहे हैं कि आप भारत में आके बिजनेस कर सकते हो। That is foreign direct investment. वो सीधा यहाँ कंपनियाँ खोलेंगे, कंपनियाँ स्टार्ट करेंगे। तो most of the foreign companies जो है पहले उनको इंडिया में आना अलाउड था ही नहीं। ईयर 2000 के पहले इंडिया में दो ही इंश्योरेंस कंपनीज थी, एलआईसी और जीआईसी, दोनों सरकारी कंपनीज, बस that's all. तो तुम सोच लो कि जो आज इंश्योरेंस मार्केट हम लोग देखते हैं, टीवी पे ऐड आता रहता है, पॉलिसी बाजार डॉट कॉम, पॉलिसी खरीद लो, ये वो, ये सब पिछले 2000 से ही स्टार्ट हुआ है। इसके पहले ये सब कुछ था भी नहीं इंडिया में। इंडिया में प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस प्लेयर्स भी नहीं थे। आपने सुना होगा टाटा एआईजी, आदित्य बिरला, सन लाइफ इंश्योरेंस, रिलायंस का इंश्योरेंस, इतना सारा, ये सब प्राइवेट सेक्टर प्लेयर्स कब आए हैं? आफ्टर 2000। तो स्टार्ट करते हैं इसमें। फर्स्ट पॉइंट, Insurance market in India was opened for private sector in the year 2000 जब इरडा एक्ट 1999 स्थापित हुआ। उसके पहले भारत में सिर्फ दो ही इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कंपनियां हुआ करती थी, एक एलआईसी और एक जीआईसी, और था ही नहीं। तो दैट्स द फर्स्ट वन कि प्राइवेट सेक्टर के लिए भी क्लोज था। फिर प्राइवेट सेक्टर ग्रो किया और अगले 20 सालों में 2000 से 2020 में इंडिया में there were 57 insurance company, out of which 24 life insurance में थी, 33 जनरल इंश्योरेंस में, ये और बढ़ गई है। अर्लियर क्या था कि FDI was allowed only up to 26% under automatic route. इसका क्या मतलब होता है कि कोई भी विदेशी इंश्योरेंस कंपनी भारत में आके अपना कंपनी खोल सकती है, पर उसमें उनका हिस्सेदारी सिर्फ 26% रहेगा, उससे ज्यादा नहीं रहेगा। ये पुराना है, अभी ये 2015 में अमेंड होके 49% हो गया था। Earlier FDI was allowed only up to 26% under automatic route. Foreign direct investment की जब बात होती है ना तो दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है ऑटोमेटिक रूट, एक होता है अप्रूवल रूट। ठीक है, ऑटोमेटिक रूट का मतलब होता है कि बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल के, बिना आरबीआई के अप्रूवल के आप इतना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, इतने लिमिट, एक लिमिट बना देते हैं, बोलते हैं कि बिना कोई बहुत अप्रूवल अप्रूवल के आप इतना लिमिट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, that's called automatic route. उससे ज्यादा अगर करना है तो अप्रूवल रूट होता है। अप्रूवल रूट का मतलब है फिर आपको गवर्नमेंट से, आरबीआई वगैरह से अप्रूवल लेना पड़ता है। तो हम लोग ऑटोमेटिक रूट की बात कर रहे हैं। पहले ऑटोमेटिक रूट में जो इन्वेस्टमेंट की लिमिट थी वो 26% है, मतलब विदेशी इंश्योरेंस कंपनियां भारत में आके अपना इंश्योरेंस कंपनी खोल सकती थी, पर उनमें उनका हिस्सेदारी 26% ही रहेगा। आप पाओगे कि मैक्सिमम फॉरेन इंश्योरेंस कंपनी जो इंडिया में आके ऑपरेट कर रहा है ना, वो लोग किसी इंडियन इंश्योरेंस कंपनी के साथ टाई अप करके ऑपरेट कर रहा है। टाटा एआईजी, एक बार पंजाब बैंक ने भी चालू किया था, पीएनबी मेटलाइफ, मेटलाइफ बाहर का है, पीएनबी बैंक पंजाब बैंक इंडिया का है। तो ये लोग टाई अप करके करते हैं, उनमें उसका हिस्सेदारी मैक्सिमम 26% तक अलाउड था अंडर ऑटोमेटिक रूट, और अगर आपको और ज्यादा जाना है तो अप्रूवल रूट की जरूरत थी। ठीक है, फिर इन्होंने वो मतलब बढ़ा दिया। 2015 में अमेंडमेंट आया, 2015 amendment, FDI up to 49% under 2015 अमेंडमेंट एफडीआई ऑटोमेटिक रूट के अंदर 49% तक कर दिया गया था। ये सब, ये 2015 वाला जो अमेंडमेंट था ना, उस समय 2014 में बीजेपी की सरकार आई थी, अरुण जेटली जो थे वो फाइनेंस मिनिस्टर थे एज वेल एज एमसीए के मिनिस्टर, तो उन्हीं के टाइम पे हुआ था। उनका बजट में पार्लियामेंट का स्पीच भी है, तुमको उसके ऊपर यूट्यूब में वीडियोस भी मिलेंगे जहां वो पार्लियामेंट में स्पीच दे रहे हैं कि इंश्योरेंस मार्केट को इंडिया में ग्रो कराने की ज़रूरत है, एफडीआई को बढ़ाना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, इसीलिए नए संशोधन में, मतलब नए अमेंडमेंट बिल में हम लोग इसको 26 से बढ़ाकर 49% तक कर रहे हैं। तो एफडीआई अप टू 49% कर दिया गया था। That's a major thing. Question इस पे भी ये देख लो, what are the provision regarding FDI in the insurance sector in India, तो आपको बताना पड़ेगा एफडीआई का ये ज्ञान पूरा। ओके, नेक्स्ट अब आया इंश्योरेंस लॉज अमेंडमेंट एक्ट। तो ये बहुत बड़ा अमेंडमेंट हुआ था, ये बैकडेट इफेक्ट से था। इंश्योरेंस अमेंडमेंट एक्ट आया तो 2015 में, बट इसका बैकडेट इफेक्ट था, मतलब ये 2014 से ही देश में अप्लाई हो गया। अब समबडी will ask कि सर कानून 2015 का है, how can it apply from a backdate? Sir yes it can apply, because पहले वो बिल की तरह, ऑर्डिनेंस की तरह वगैरह पेश होता है, तो वो पहले से लागू कर दिया जाता है एज एन ऑर्डिनेंस, बाद में फिर उसको पार्लियामेंट में पास करा के एक्ट बनाया जाता है। तो ऐसा पॉसिबल है, ठीक है, कि 2015 में अमेंडमेंट आया था, लेकिन it became effective from 2014 itself, back date. अब हम लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंश्योरेंस अमेंडमेंट एक्ट 2015 जो आया था उसके हाईलाइट्स बताइए। देखो सर, इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, some of you may be confuse, let me tell you. जितने भी अमेंडमेंट्स आते हैं जो बड़े वाले होते हैं वो एक अमेंडमेंट एक्ट के अंदर आते हैं, ठीक है। कानून आज भी वही है, इंश्योरेंस एक्ट 1938। कोई स्टूडेंट बोलेगा सर हम लोग एग्जाम में क्या लिखेंगे, इंश्योरेंस एक्ट 1938 के इंश्योरेंस एक्ट 2015, हम लोग क्या लिखेंगे? आप सर इंश्योरेंस एक्ट 1938 लिखोगे। This is not insurance act, this is insurance laws amendment act. तो आपको अमेंडमेंट एक्ट का साल थोड़ा याद रखना है, ठीक है। अमेंडमेंट आप बोलो 2015 में हुआ था, पर कानून का ओरिजिनल नाम 1938 ही रहेगा। जैसे कंपनीज एक्ट 2013, 2015, 2017, 2019 में अमेंडमेंट एक्ट आए थे, तो थोड़ा आप कंपनीज एक्ट का नाम बदल के बोलते हो कंपनीज एक्ट 2019, कंपनीज एक्ट 2013 ही रहता है। वैसे ये 1938 वाला ही लॉ है, उसमें अमेंडमेंट्स आए थे। अब नीचे हमसे सवाल पूछा है, एक्सप्लेन the salient features, मतलब important features of the amendment act. तो ऊपर हमारे पास 7 पॉइंट्स है। नंबर 1, एफडीआई को 49% कर दिया गया under automatic route, foreign direct investment को बढ़ा दिया गया, वो इतनी देर से बात हो ही रहा है। सेकंड, पेनल्टीज इंक्रीज कर दी गई कि कोई भी इंश्योरेंस कंपनी अगर बदमाशी करेगा, वायलेशन करेगा तो पेनल्टी बहुत ज़्यादा, 1 करोड़ से 25 करोड़, प्लस उनका लाइसेंस कैंसिल भी हो सकता है।
थर्ड, इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज। कोई भी इंडस्ट्री जो होती है उस इंडस्ट्री के अंदर lot of intermediaries are there. अगर हम बैंक्स की ही बात कर लें, मैं बैंकिंग लॉस तुमको पढ़ाया हूँ इसलिए I can take example of banks. क्या banking sector, when we say the banking space और the banking sector in India, does it comprise only of banks? कि बहुत सारे इंटरमीडियरी हैं? सर बहुत सारे इंटरमीडियरी हैं, दुनिया भर के तो एनबीएफसीज हैं। मैं जब सरफेजी पढ़ा रहा था तो आपने एक नया नाम सीखा था, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, जिसका पर्पस क्या होता है? NPA recovery. NPA क्या होता है? वही लोन जो बैंक ने दिया था जो बैड डेट हो रखा है। तो कोई भी इंडस्ट्रियल सेक्टर ग्रो करता है when there are lot of intermediaries. तो वैसे इंश्योरेंस मार्केट में भी lot of intermediaries are there, उनको रिकॉग्नाइज करना, उनको रजिस्टर करना जरूरी है। ऑल सच इंटरमीडियरीज जैसे सर्वेयर, सर्वेयर क्या होता है? जब पॉलिसी होल्डर के यहाँ कोई एसेट में नुकसान हो गया तो सर्वेयर जाके सर्वे करके आएगा कि यहाँ इतना नुकसान हुआ है, तो सर्वेयर चाहिए। इंश्योरेंस ब्रोकर्स होते हैं, इंश्योरेंस एजेंट्स होते हैं, मिडलमैन होते हैं, इन सबको इरडा द्वारा रजिस्टर्ड होना जरूरी है। तो इनको इंपॉर्टेंस देना, इनको रिकॉग्नाइज करना। It empowers the authority, authority word का मतलब है इरडा, ठीक है, जो इंश्योरेंस मार्केट का रेगुलेटरी बॉडी उसका नाम क्या है? इरडा, ए से authority, to regulate the functions, code of conduct of surveyor, loss assessor and several other insurance intermediaries like brokers, reinsurance brokers, reinsurance मैं बताऊंगा, insurance consultant, agent, administrator, etcetera, ठीक है। तो जितने भी इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज उनको रिकॉग्निशन देना कि वो भी अब इरडा द्वारा रजिस्टर्ड रहेंगे। फोर्थ, हेल्थ इंश्योरेंस को इंट्रोड्यूस किया गया। पहले हेल्थ इंश्योरेंस अलग से नहीं था, हेल्थ इंश्योरेंस को अलग से इंट्रोड्यूस किया गया। It is recognised as a part of general insurance. Health insurance companies अलग से बनी कि भाई there are lot of insurance companies जो ना लाइफ दे रही है ना जनरल, सिर्फ स्पेसिफिकली हेल्थ इंश्योरेंस दे रही है और उनका मिनिमम नेटवर्थ इतना होना चाहिए 100 करोड़। <coughs> फाइव, री इंश्योरेंस, ये चल बहुत पहले से रहा है पर इसको डिफाइन किया गया पहली बार, ठीक है। री इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है सुनो, बहुत अच्छा कंसेप्ट है और आगे तो आएगा ही, फिर भी एक आइडिया अभी से दे दूंगा तो अच्छा रहेगा। एक इंश्योरेंस कंपनी है, उसने 10,000 पॉलिसी होल्डर्स को पॉलिसी बेचा है और उनका रिस्क अपने सर पे लिया, बदले में प्रीमियम लिया, ठीक है। अब इंश्योरेंस कंपनी चाहती है कि वो लोग अपना रिस्क थोड़ा कम करें, तो ये अलाउड है, ये लीगल है। इंश्योरेंस कंपनी क्या करेगी, एक दूसरे इंश्योरेंस कंपनी को बोलेगी कि देखिए मेरे पास 10,000 पॉलिसीज है, उसका प्रीमियम भी है, पर मैं इतना लोड नहीं लेना चाहता अपने ऊपर, इतना रिस्क नहीं लेना चाहता, मैं 30% रिस्क आपको देना चाहता हूं अलॉन्ग विद 30% प्रीमियम, ठीक है, क्या आप रेडी हो? तो दूसरी इंश्योरेंस कंपनी बोलती है yes I don't have a problem, तो 30% of the risk as well as 30% of the policy, uh, premium amount वो दूसरे को दे देता है। इसको कहते हैं री इंश्योरेंस, कि इंश्योरेंस कंपनी ने अपना रिस्क और परसेंट प्रीमियम का कुछ पोर्शन दूसरी इंश्योरेंस कंपनी को दे दिया ताकि नुकसान अगर हो जाए। अब जैसे क्या होगा, अब अगर किसी पॉलिसी होल्डर को नुकसान होगा तो स-, ये वाली इंश्योरेंस कंपनी 70% क्लेम का पैसा खुद देगी, 30% क्लेम सामने वाली इंश्योरेंस कंपनी से लेगी, मिला के 100% क्लेम का पैसा पॉलिसी होल्डर को देगी, ठीक है। पॉलिसी होल्डर को इससे कोई मतलब नहीं है कि इस इंश्योरेंस कंपनी ने अंदर में किसको किसको री इंश्योरेंस दिया है, they are not concern with that. उन लोग सिर्फ इसी को जानते हैं, जो होगा इसी के साथ होगा, ठीक है। So one insurance company can give away a part of its risk and premium to another insurance company. That process is called reinsurance. जो कंपनी री इंश्योरेंस में दे रही है, मतलब पॉलिसी वगैरह, उसको, उसके लिए हम लोग बोलते हैं री इंश्योरेंस सीडेड, छोड़ दिया, दूसरे के लिए दे दिया। और जिसने री इंश्योरेंस लिया उसको हम लोग कहते हैं reinsurance accepted, and that insurance company, the other insurance company is called reinsurer, ठीक है। नाउ इसमें लिमिट्स वगैरह डाले गए। कोई भी इंश्योरेंस कंपनी ये नहीं कर सकती कि अपना 100% क्लेम, 100% पॉलिसी, 100% रिस्क, 100% प्रीमियम री इंश्योरेंस में दूसरों को दे दे। फिर तो वो इंश्योरेंस कंपनी नहीं, फिर तो मार्केटिंग कंपनी है कि खाली मार्केटिंग कर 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 करके पॉलिसी बेच लिया, रिस्क अपना खुद का है नहीं, सारा का सारा रिस्क प्रीमियम वगैरह दे दिया और बीच में बदले में कमीशन या प्रॉफिट कुछ ले लिया। तो that is not allowed. आप 100% री इंश्योरेंस में नहीं दे सकते। An insurer can only give away a part of its risk, not the full risk, सिर्फ पार्ट, ठीक है। 100% रिस्क आप नहीं सीड कर सकते, दे नहीं सकते, नहीं तो फिर तो आप एक फ्रंट बन गए हो, फ्रंट बन गए हो, मैनेजर एजेंट बन गए हो दूसरे इंश्योरेंस कंपनीज के लिए कि आप माल बेचोगे और ला ला के इनको देते जाओगे, तो वो अलाउड नहीं है। 6, इरडा के अलावा दो और रेगुलेटरी बॉडीज बनाई गई जो अपने अपने सेक्टर को रेगुलेट करती हैं। एक है life insurance council, not life insurance company, life insurance council मतलब जितने भी इंडिया में लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज है सब इस काउंसिल के मेंबर रहेंगे। वैसे ही जनरल इंश्योरेंस काउंसिल, अगेन जितने भी जनरल इंश्योरेंस कंपनीज है वो इस काउंसिल के member, they are self regulatory bodies.
सेवन। इरडा के पास क्वाजी जुडिशरी पावर है, जैसे आरबीआई के पास है, सेबी के पास है, इरडा के पास भी है। अगर कोई इंश्योरेंस कंपनी कुछ गलत कर रहा है तो इरडा उनके ऊपर पेनल्टी डालेगा। इरडा से अगर आप अग्रीव्ड हो तो आपको अपील करना है, तो अपील कहाँ होगा? सैट में होगा। स्टॉक मार्केट में जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनमें अपील के लिए एक बॉडी बनाई हुई जिसका नाम है सैट, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल। तो बोला इंश्योरेंस मार्केट में भी अगर इरडा के केस के अगेंस्ट अपील करना है तो वो भी सैट में जाएगा। तो सेबी के खिलाफ अपील करना है सैट में होगा, इरडा के खिलाफ करना है तो भी सैट में होगा। इंश्योरेंस के लिए अलग से कोई अपीलेट ट्राइब्यूनल नहीं बना, बोला सैट में ही केस जाएगा। Appeal against the orders of IRDA, IRDA या इरडाई भी बोलते हैं, लास्ट में I stands for India. वो अपील कहाँ जाएगा? सैट में जाएगा, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल। तो these are the seven amendments, ठीक है। ये पूछता है एग्जाम में, इसीलिए इतना खोल खोल के लिखता था कि तुम्हारे लिए याद करना इजी हो जाए। तो ये था दो पेज का introduction. Now comes the principles of insurance law. कई जगह आप देखोगे छह प्रिंसिपल है, कई जगह सात प्रिंसिपल है, अपने यहाँ नौ लिखा, अपने नौ ही करेंगे। लिखो number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So तीन पेज तक स्प्रेड करके नाइन प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। बहुत अच्छे तरह से मेरा डिजाइन किया हुआ है, मैं इसको पूरा तुम्हारे साथ, अ, डिस्कस करने जा रहा हूँ, ठीक है। इन्हें कहते हैं हम लोग प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस लॉ, कि पूरा इंश्योरेंस जो है वो इस नौ प्रिंसिपल्स पे खड़ा है। क्या क्या नौ प्रिंसिपल्स है डिटेल में बताऊंगा सब कुछ, इस पे क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है hundred percent, I am telling you, ठीक है। डिस्कस कर।